Hey guys, welcome to our channel dropout engineer. मैं हूं आकाश। तो भाई कैसे हो आप सब लोग? आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं cryptocurrencies के बारे में। क्या होती है cryptocurrencies, क्या cryptocurrencies इंडिया के अंदर लीगल है या फिर नहीं? बिकॉज मैक्सिमम लोगों को इंडिया के अंदर cryptocurrency के बारे में ज़रा भी नॉलेज नहीं होता है। तो इसी आधे अधूरे नॉलेज की वजह से वो जो है cryptocurrencies के अंदर इन्वेस्ट करने से या फिर जो है ट्रेडिंग करने से अपने आप को जो है दूर रखते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो है सारे पॉइंट्स बताने वाला हूँ, सारे जो आपके डाउट्स है क्लियर करने की कोशिश करूंगा और मैं मेक श्योर करूंगा आपको जो इस वीडियो के बाद कोई भी और वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े। और इस वीडियो के अंदर मैं जो जो बातें करने वाला हूँ सारे के सारे जो बातें मैंने जो ट्रस्टेड आर्टिकल से निकाली गई है। तो यहाँ पर जो सारे आर्टिकल्स के लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे दे दूंगा, जहाँ से आप जो उसे रेफर करके रीड कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले जान लेते हैं कि cryptocurrency होता क्या है। तो इसकी एक बार डेफिनेशन आप सुन लो। इसे कहते हैं डिसेंट्रलाइज्ड डिजिटल करेंसी। अब इसे यहाँ पर मैं आपको तोड़ तोड़ के समझा देता हूँ। सबसे पहला वर्ड था डिसेंट्रलाइज। डिसेंट्रलाइज का मतलब होता है ये सेंट्रलाइज नहीं है। इसका मतलब ये है कि कोई भी गवर्नमेंट, कोई भी इंडिविजुअल पर्सन इसे जो है कंट्रोल नहीं कर सकता, मैनिपुलेट नहीं कर सकता, ठीक है। उसके बाद सेकंड वर्ड था डिजिटल। अब ये डिजिटल करेंसी है, वर्चुअल करेंसी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है फिजिकल रूप में यहाँ पर आपको ये नहीं मिलती। जैसे कि यहाँ पर आप जो इंडियन रुपीस, डॉलर्स यहाँ पर आप जो है खुद के पास ले सकते हो, अपने घर के अंदर रख सकते हो, अपने पॉकेट के अंदर रख सकते हो। तो यहाँ पर ये जो डिजिटल करेंसी, यहाँ पर आप जो इसे पॉकेट में नहीं रख सकते, अपने पास नहीं रख सकते। ये जो है डिजिटल लॉकर के अंदर कंप्यूटराइज डेटा के रूप में यहाँ पर जो है स्टोर्ड होती है, ओके। तो यहाँ पर इसे क्रिप्टोग्राफी क्यों कहा जाता है, क्रिप्टो क्यों कहा जाता है? तो इसका मतलब है क्रिप्टोग्राफिकली ये जो है बहुत ही सिक्योरली स्टोर किया जाता है। ये जो है क्यों क्रिएट किया गया था cryptocurrency? Because of exchange medium, exchange of medium, ठीक है। तो यहाँ पर लेन देन का साधन क्रिएट करने के लिए इसे जो है बनाया गया था, ओके। तो गाइस अभी बात करते कि cryptocurrencies इंडिया के अंदर लीगल है या फिर नहीं है, ओके। तो यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा 2018 के पहले सारा सब कुछ ठीक था। 2018 के अप्रैल महीने के अंदर आरबीआई ने एक सर्कुलर जारी किया, ठीक है। उससे पहले यहाँ पर जो 2018 में बिटकॉइन ट्रेड कर रहा था साढ़े बारह लाख के आसपास, ठीक है। और अप्रैल महीने में आरबीआई ने एक सर्कुलर जारी किया सारे बैंक्स को बताने के लिए कि यहाँ पर जो जो लोग cryptocurrencies के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं, जो जो लोग cryptocurrencies की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, यहाँ पर उनको यहाँ पर आपको जो बैंकिंग सर्विस प्रोवाइड नहीं करनी है, ठीक है। तो एक तरीके का बैंकिंग बैन था। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ ये पार्शियल बैन था, कंप्लीट बैन नहीं था। यहाँ पर बस कंडीशन ये थी कि जो लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं cryptocurrencies के अंदर उनको यहाँ पर आपको जो बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर रही है। तो इसे हम लोग अभी एग्जांपल की मदद से समझते हैं। समझो मान लो मैं यहाँ पर जो कोई भी एक एप्लीकेशन के अंदर ट्रेडिंग कर रहा हूँ cryptocurrencies के अंदर, ओके। तो यहाँ पर मुझे पैसे डिपॉजिट करने के लिए मुझे डेबिट कार्ड की डिटेल्स डालनी पड़ेंगी या फिर जो बैंक से डिटेल्स डालनी पड़ेंगी, उसके बाद ही मैं डिपॉजिट कर पाऊंगा, ओके।
तो यहाँ पर जो बैंक सर्विसेज उन एप्लीकेशंस के लिए सर्विस बैन हो चुकी थी, बंद की जा, जा चुकी थी, ठीक है। तो यहाँ पर आप पैसे डिपॉजिट करो कैसे करोगे और यहाँ पर आप जो विड्रॉल कहाँ पे लोगे, तो यहाँ पर आप विड्रॉ भी नहीं कर सकते थे बैंक के अंदर और डिपॉजिट भी नहीं कर सकते थे। तो इसे कहा जाता है कि यहाँ पर आपके लिए जो है स्पेसिफिक सर्विस जो कि cryptocurrency के रिलेटेड थी उसके यहाँ पर जो बैन लगाया गया था। तो उसके बाद यहाँ पर जो बिटकॉइन के अंदर सबसे बड़ा फॉल हमें देखने मिला, साढ़े बारह से लाख से लेकर डायरेक्टली एक साल के अंदर जो बिटकॉइन दो लाख के आसपास ट्रेड कर रहा था, इतना बड़ा फॉल। तो यहाँ पर आप जो साइड में चार्ट देख सकते हो। उसके बाद काफ़ी सारे हियरिंग्स हुई, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में मामला चला गया बिकॉज एक्सचेंज ने यहाँ पर जो है काउंटर पिटिशन फाइल की और उसके बाद यहाँ पर जो काफ़ी सारी हियरिंग्स हुई और उसके बाद आया 2020 मार्च का महीना, लॉकडाउन के कुछ दिन पहले यहाँ पर जो 4 मार्च को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ये जो आरबीआई ने सर्कुलर जारी किया बैंक्स को, ये सही नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा इस बैन को आप जो तुरंत हटा दो। तो आरबीआई ने अभी इस बैन को हटा दिया गया है। अगर मैं प्रेजेंट सिचुएशन की बात करूँ तो यहाँ पर जो है cryptocurrency के ऊपर जो है कोई भी बैन नहीं है। तो यहाँ पर आप जो cryptocurrency के अंदर, बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है। जैसे गाइस ये बैन हटा दिया गया है उसके बाद यहाँ पर जो है सबसे बड़ा बूम यहाँ पर हमें जो है देखने मिला cryptocurrency के अंदर, बिटकॉइन के अंदर स्पेसिफिकली। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ 2020 मार्च के बाद की, यहाँ पर अगर मैं सात आठ महीने की बात करूँ तो बिटकॉइन दो लाख से लेकर 11 लाख की बूम यहाँ पर हमें देखने मिली। तो यहाँ पर आप जो देख सकते हो कितना बड़ा यहाँ पर जो है रैली है। ओके, तो गाइस वीडियो के अंदर हम लोग आगे बात करेंगे टेस्ला के सीईओ इलॉन मस्क cryptocurrencies के बारे में क्या कहते हैं, आपके लिए फ्यूचर स्कोप क्या बनता है और टीसीएस कैसे इस बिजनेस के अंदर एंटर करने वाला है। ओके, तो उसके पहले गाइस मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपने सोच लिया कि आप जो है cryptocurrency के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, ट्रेडिंग करना चाहते हो, तो आपके पास एक जो है ट्रस्टेड एप्लीकेशन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ कॉइन स्विच कुबेर एप्लीकेशन को, जिसे आप जो यूज़ कर सकते हो बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, ट्रेडिंग करने के लिए। ये जो एप्लीकेशन आपको जो प्ले स्टोर के अंदर मिल जाएगा, वीडियो के नीचे मैं आपको लिंक दे दूंगा। ये एप्लीकेशन यूज़ करने के लिए काफ़ी ज़्यादा आसान है। जैसे आप जो अमेजोन के अंदर शॉपिंग करते हो उसी तरीके से यहाँ पर आप जो है बिटकॉइन को बाय या फिर सेल कर सकते हो। तो यहाँ पर आप जो देख सकते हो, यहाँ पर आप जो कम से कम सौ रुपये से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो। यस गाइस, काफ़ी सारे लोगों का भी डाउट आता होगा कि यार एक बिटकॉइन की प्राइस साढ़े ग्यारह लाख के आसपास है, तो कैसे हम लोग जो सौ रुपये से इन्वेस्टमेंट करें, कैसे हम लोग जो बिटकॉइन को परचेस करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक बिटकॉइन की प्राइस साढ़े ग्यारह लाख के आसपास है, तो बट आप जो है सौ रुपये के जब आप बिटकॉइन खरीदोगे तो यहाँ पर आपके पास zero point zero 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 something bitcoin आ जाएंगे। तो जैसे बिटकॉइन की प्राइस बढ़ेंगी तो उसी रेशो में आपकी भी इन्वेस्टमेंट की प्राइस बढ़ेंगी। तो उसी तरीके से आप जो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट करके ट्रेडिंग करके पैसे बना सकते हो। विद इन फाइव मिनट्स यहाँ पर आप जो केवाईसी कर सकते हो अपनी आधार कार्ड और पैन कार्ड की डिटेल्स डाल के, और उसके बाद यहाँ पर आपको जो कोई भी ट्रांजैक्शन फीस नहीं लगती है और उसके बाद यहाँ पर आपको जो twenty four into seven support available है। ओके, तो यार गाइस डेफिनेटली एप्लीकेशन काफ़ी अच्छा है, इसे आप जो है cryptocurrencies के अंदर ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करने के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो के नीचे आपको लिंक दे दिए, ज़रूर चेकआउट करना। और गाइस अभी हम लोग बात करते हैं इलॉन मस्क जो कि सीईओ है टेस्ला के, उन्होंने क्या कहा है cryptocurrency के बारे में। उसके बाद जो टीसीएस कैसे इस बिजनेस के अंदर एंटर करने जा रहा है और यहाँ पर जो आपके लिए क्या स्कोप बनता है। तो ये जो सीईओ है टेस्ला के इलॉन मस्क, इन्होंने बीच में जब वो जो हैरी पॉटर की ऑथर है उनसे जब बात कर रहे थे ट्विटर के अंदर, तब उन्होंने कहा था कि यार उन्होंने डिस्क्लोज किया था कि मेरे पास भी कुछ जो है क्वांटिटीज है बिटकॉइन की। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो इतना बड़ा यहाँ पर जो पर्सन है बिटकॉइन को परचेस कर रहा है और उन्होंने कहा भी था कि यहाँ पर जो बिटकॉइन मुझे काफ़ी स्ट्रांग नजर आ रहा है, फ्यूचर इसका जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर मैं उसका एक इमेज है जो कि मैं वीडियो के नीचे या फिर जो लिंक दे दूंगा या फिर जो इंस्टाग्राम के अंदर अपलोड कर दूंगा, जाके आप जो हमारे इंस्टाग्राम पेज के अंदर देख सकते हो। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो। उसके बाद जो टीसीएस अपनी जो एक सर्विस लॉन्च करने जा रहा है cryptocurrency सॉल्यूशन या फिर जो है ब्लॉकचेन सॉल्यूशन, जो कि बैंक्स के लिए प्रोवाइड सर्विस की जाएगी। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि टीसीएस जैसी कंपनी जो cryptocurrency के मार्केट के अंदर एंटर करना चाहती है, तो यहाँ पर अगर इतने बड़े बड़े कंपनी इंटरेस्ट ले रही है तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि आरबीआई फ्यूचर में या फिर जो गवर्नमेंट फ्यूचर में जो है इन cryptocurrencies को बैन करने के लिए सोचेंगी। तो बेझिझक यहाँ पर आप जो है फिलहाल की प्रेजेंट सिचुएशन में अगर बात करूँ तो कोई भी बैन नहीं है, यहाँ पर आप जो है ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट आराम से कर सकते हो। ओके, अब गाइस बात करते हैं कि यहाँ पर अगर आप जो ट्रेडिंग करते हो इन्वेस्टमेंट करते हो तो यहाँ पर आपको कितना प्रॉफिट मिल सकता है। तो अगर आप प्रॉफिट परसेंटेज की बात करो, कंपेयर करो म्यूचुअल फंड्स को, स्टॉक्स को, यहाँ पर अगर आप cryptocurrencies के साथ कंपेयर करते हो तो यहाँ पर आपके सामने सामने क्लियर डेटा है कि यहाँ पर जो है बिटकॉइन या फिर जो cryptocurrencies काफ़ी तेज़ी से भागती है। तो यहाँ पर आपको रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हाई मिलता है। बट यहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा ये थोड़ा वोलेटाइल ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर आपके लॉस होने के चांसेस भी उतने ही होते हैं। तो यहाँ पर आपको सोच समझ के ये चीज़ करनी है, आपके खुद के एनालिसिस के बाद ही यहाँ पर आपको जो है ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टमेंट करनी है। ओके, तो गाइस आशा करता हूँ आपके जो सारे डाउट्स इस वीडियो के अंदर क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके कुछ डाउट्स है तो वीडियो के नीचे आप जो कमेंट करके पूछ सकते हो। तो चलिए भाई आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते किसी और नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए हैश ड्रॉप आउट।